आज आपका स्वागत है। आज आपके साथ फेर करेंगे घूबनी रेसिपी। देलम होने देंगे 1 बड़े चम्मच, कड़ें में 1 तेजपत जीर तेजपत पका लिए हैं, अब हम दाल लेंगे बारी कटा हुआ प्याज बड़े साइच का है डाल देंगे कढ़ाई में और मेडियम फुलिंग पर भूनेंगे अच्छे से भून लिए हैं इसमें डाल देंगे आदा छुटा चमच हल्दी पौडर नमक स्वाद के अनुस्वार डाल देंगे अच्छे से अच्छे से नमक डालने से प्याज जल्दी से गल जाता है अच्छे से हम इला दिये हैं अब हम इसमें डालेंगे टमाटर एक टमाटर मेडियम साइज का बारी काट कर डाल दे आ मिला देंगे अच्छे से टमाटर को भी प्याज के साथ कबर करके हम पकाएंगे प्याज टमाटर को एक मिनट धग कर पका लेंगे एक मिनट के बाग फिर से हम इसे मिला देंगे मिला दिये हैं अच्छे से अब हम इसमें डालेंगे ये इसमें डालेंगे हम अदरक लस्टन हरी मिच प्याज का पेस्ट है डाल देंगे कड़ाई में मिला देंगे अच्छे से इसमें डाल देंगे आदा छोटा चमाच धन्या पौडर आदा छोटी चमाच जीरा पौडर आदी छोटी चमाच कस्मी लाजमिच पौडर डाल देंगे मिला देंगे सारी मसालो को अच्छे से हम अच्छे से हम मसालो को मिला दिये हैं कभर करके हम पकाएंगे मसालो को अच्छे से मसाले को पका लिये हैं फिर से मिला देते हैं इसे आप हम इसमें डाल देंगे ये कासूरी मेती अधा चमश मिला देंगे अच्छे से मिला दिये हैं अब हम इसमें ये भिगोया हुआ चना डाल देंगे एक कप चना है भिगो के रख दिया था मैंने अच्छे से डाल कर मिला देंगे कडाई में और एक मिनट के लिए हम कवर कर देंगे एक मिला देंगे अब हम इसमें पानी डालेंगे देर कप देर कप पानी डाल दिये हैं मिला देंगे अब कवर करके हम इसे पकाएंगे 20 मिनट लो फिलम पर पकाएंगे हम बीच पीच में चलाते रहेंगे दो तीन मिनट के बाद तो लीजे अच्छे से गुगनी पक चुका है अब हम इसमें ये डाल देंगे गरम मसाला पॉडर आधी छोड़ी चम्माच डाल कर मिला देंगे मिला देंगे हैं अच्छे से अब कवर करके हम एक मिनट और पका लेंगे एक मिनट के बाद फिर से हम इसे मिला देंगे तो लीजे फ्रस्ट तयार है गुगनी अगर आपको ये रेश्पी पसंद आए तो लाइक, सेर, सस्क्राइब करना भोले रेश्प को हम बंद कर देंगे मिलते हैं अगले वीडियो में बाई गाई